नमस्कार दोस्तों HSSC group D के ADMIT CARD डाउनलोड होने स्टार्ट हो गए हैं। यदि आपने अभी तक अपना ADMIT CARD का स्टेटस चेक नहीं किया है या आपने ADMIT CARD डाउनलोड नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से आप जो है अपनी डिटेल डाल करके अपना ADMIT CARD का प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। ADMIT CARD में कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, वो सभी साथियों के लिए ज़रूरी हैं जो भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। जो आप ADMIT CARD डाउनलोड करेंगे उसमें आपको एग्ज़ाम सेंटर डिटेल मिलेगी। यहाँ पर आपको ऑप्शन में दिया गया है आपका एग्ज़ाम जो है किस डेट को होगा, कौन सी शिफ्ट में होगा, एंट्री टाइम आपकी क्या रहेगी, आपका जो है क्लोजिंग टाइम क्या रहेगा, उसके बाद आपको एंट्री नहीं मिलेगी। उसके बाद जो आपका एग्ज़ाम का टाइम है वो कितने बजे से कितने बजे तक उसमें दिया गया है। और उसके बाद जो है एग्ज़ाम सेंटर की डिटेल यहाँ पर दी गई है। एग्ज़ाम सेंटर का कोड है। किसी भी सेंटर पर जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे वहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर आपको जो है कोड मेंशन मिलेगा। उसके अलावा जो लोकेशन सबके लिए ज़रूरी है, ये लोकेशन आपकी सभी की दी गई है ADMIT CARD पर। यदि आप समझ नहीं पा रहे हैं लोकेशन क्या रहेगी तो उसको आप गूगल पर सर्च भी कर सकते हैं लोकेशन को, तो आप वहाँ से गूगल लोकेशन लेकर भी आपको जो है वहाँ पर पहुँच सकते हैं आराम से। सिटी में जाने के बाद भी उसको जो है सर्च कर सकते हैं। तो इसके अलावा एक सेल्फ डिक्लेरेशन अंडरटेकिंग यहाँ पर दी गई है, ये सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपने जो फॉर्म भरा था जिस टाइम, माफ़ कीजिएगा, जिस समय आपने फॉर्म भरा था उस टाइम जो फोटो आपने अपलोड की थी वही सेम फोटो आपने दो प्रिंट आउट निकलवा लेने हैं, उसके दो फोटो आपने बनवा लेने हैं। एक फ़ोटो आपको यहाँ पर चिपकानी है और एक फ़ोटो आपको अपने साथ लेकर के जानी है, जो कि एग्ज़ाम सेंटर में आपको जो है ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर आपको देनी है। इसके अलावा यहाँ पर थंब इम्प्रेशन का ऑप्शन दिया गया है और सिग्नेचर का ऑप्शन दिया गया है। जो भी कैंडिडेट यहाँ पर फिलहाल कोई भी कैंडिडेट यहाँ पर थंब इम्प्रेशन और सिग्नेचर एक्स्ट्रा पहले ही मत लगाए, क्योंकि ये एग्जामिनर के सामने आपको करना है जा करके। ये फ़ोटो आप पहले चिपका सकते हैं, जो आपके ADMIT CARD पे आपकी प्रिंट होके आई है पीछे से, वही सेम फ़ोटो आपको प्रिंट करवानी है। और दोस्तों जिसके पास भी ADMIT CARD होगा, जो ADMIT CARD होल्डर है, उसको फ्री बस पास यही माना जाएगा, जाने का और आने का दोनों में आपको ADMIT CARD जो है साथ में रहेगा, आपकी बस जो है पास इसी को माना जाएगा। इसके अलावा जब आप एग्ज़ाम देने जाएंगे वहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है वो सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप ADMIT CARD लेकर जाएंगे वो साफ साफ प्रिंट आउट होना चाहिए, और ADMIT CARD के ऊपर जो दो फोटो आपकी दिखा फोटो आपकी दिखा रही है वही सेम फोटो आपकी दो कॉपी आपको निकलवानी है, जैसा कि फॉर्म भरते समय आपने अपलोड किए थे। सेम एक फ़ोटो आपको यहाँ पर चिपकानी है ए वाले सेक्शन में, और दूसरी फ़ोटो अपने साथ आपको लेकर जानी है। फ़ोटो परीक्षा केंद्र में आपको जो है देनी पड़ेगी, वहाँ पर आपकी लगेगी।
उसके साथ साथ आपको एक आईडी प्रूफ लेकर के जाना है, उसमें आपका वोटर कार्ड हो सकता है, लाइसेंस हो सकता है, ई आधार कार्ड हो सकता है, आपका पासपोर्ट फ़ोटो हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, राशन कार्ड। ऐसा न करने पर आपको एडमिट का वहाँ पर अनुमति नहीं दी जाएगी, एंट्री नहीं दी जाएगी। इसके अलावा कुछ साथी सोचते हैं कि मोबाइल में आपकी आईडी है तो वो चल जाएगी, उसमें साफ साफ लिखा गया है यदि आपके मोबाइल में वो आईडी है, भले ही वो ओरिजिनल है, लेकिन आपको वहाँ पर वैध आईडी प्रूफ उसको नहीं माना जाएगा और आपको एंट्री नहीं मिलेगी। तो अपना आईडी प्रूफ साथ में ज़रूर निकलवा लें। इसके अलावा परीक्षा के दौरान यदि आप उत्तर पुस्तिका को किसी तरह का नुकसान पहुंचाते हैं तो उसमें आपका जो कैंडिडेचर है वो रद्द कर दिया जाएगा, एग्जाम सीट जो है आपकी ले ली जाएगी, आपका एक कैंडिडेचर रद्द करके आपको जो है बाहर कर दिया जाएगा। ADMIT CARD पर अभ्यर्थी को उसके पात्रता मानदंडों को पूरा करने की शर्त पर ही जो है ADMIT CARD जारी किया जाता है। अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि परीक्षा केंद्र का स्थल एक दिन पहले जो है सत्यापित कर लें, कहीं आपको परेशानी ना हो किसी भी तरह की। किसी भी अभ्यर्थी को इस ADMIT CARD के अंडरटेकिंग और वैध आईडी प्रूफ की उचित फ्री किकिंग और बिना परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर केवल निम्नलिखित वस्तुएं लेकर जानी होंगी। क्या लेकर जाना होगा? एक तो स्वयं घोषणा पत्र अंडरटेकिंग के साथ ADMIT CARD जो आपने वेबसाइट से अपलोड किया है, डाउनलोड किया है वो, और इसके साथ जो दो फोटो हैं स्वयं सत्यापित रंगीन फोटो जो कि इसमें फ़ोटो आपने अपलोड किए थे फार्म भरते समय, तो यही आपको लेकर जाने की अनुमति होगी। इसके अलावा आपको वहाँ पर कोई भी पेन लेकर नहीं जाना है, पेन आपको एग्ज़ाम सेंटर पर ही मिलेगा, पेन भी आपको लेकर नहीं जाना है। और नॉर्मली जो फीमेल है या मेल है सभी अपनी घड़ी, कड़े या आ, कुछ चीज़ें हैं जो आपको लेकर नहीं जानी है वो सभी इसमें दी गई हैं। नॉर्मली आपको सिर्फ दो ही चीज़ें ले जाने के लिए बोला गया है, आपका ADMIT CARD है, दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो है, अगर आपने अंडरटेकिंग है आपकी अंडरटेकिंग साथ में ले जा सकते हैं। पेन भी आपको लेकर जाने की अनुमति नहीं है, इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं वहाँ पर सिक्योरिटी ज़्यादा रहेगी। और इसके अलावा जो मेन है ये चीज़ का ध्यान रखें, यदि कोई भी अभ्यर्थी अपना एग्ज़ाम का जैसे आप खाली छोड़ कर आएंगे, कोई भी एग्ज़ाम आपको नहीं आता है और उसको आप खाली छोड़कर आएंगे किसी भी क्वेश्चन को, तो आपका उसमें जीरो पॉइंट पचानवे जो है अंक काटे जाएंगे। कोई भी खाली आपको छोड़कर नहीं आना है, भले ही आपको पता ना होने पर आप तुक्के से कुछ भी भरकर आएँ, लेकिन आपको खाली नहीं छोड़ना है, यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है। तो इन चीज़ें चीज़ों का जो है दोस्तों आपको ध्यान रखना है। कोई अलग से आपकी क्वेरी है तो कमेंट जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।